हेलो बच्चों, आज हम क्लास नाइन्थ मैथमेटिक्स का पहला चैप्टर, चैप्टर वन, पहला चैप्टर है number System, संख्या पद्धति, इसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं। ये वीडियो नाइन्थ क्लास सीबीएसई और यूपी बोर्ड यानी उन सभी बोर्ड्स के लिए है जिसमें NCERT पैटर्न चलता है। ठीक है, मैं NCERT की बुक्स के क्वेश्चन डिस्कस करूंगा और चूंकि हिंदी और इंग्लिश मीडियम मिक्स मैंने लिखा हुआ है, इसका मतलब मैं दोनों वर्ड्स यूज़ करूंगा यहाँ पर। ठीक है, देखिए नंबर्स के बारे में बहुत छोटे क्लासेस से आपको पढ़ाया जाता है, संख्या क्या होती है। ठीक है, लेकिन बहुत हम बेसिक से लेकर के चलेंगे, लेकिन थोड़ा बहुत आपको नाइन्थ का एट्थ लेवल का जो मैथमेटिक्स है वो थोड़ी बहुत आपकी क्लियर होनी चाहिए। ठीक है, सबसे पहले संख्याएं कितने प्रकार की होती हैं, ठीक है, समझिएगा। बुक आपके पास NCERT की होगी, इंग्लिश मीडियम वालों के पास इंग्लिश की होगी, हिंदी मीडियम वालों के पास हिंदी की होगी। किताब खोल के रख लीजिएगा, ठीक है, और अगर ना हो तो नेट पे जाओगे और वहाँ पर आपको डाउनलोड कर सकते हो, उस पर प्ले स्टोर से, वहाँ भी बुक आपको मिल जाएगी। देखो सबसे पहले आता है, सबसे पहले आती है natural numbers. Natural numbers क्या होते हैं, जिसको कि कहते हैं प्राकृतिक संख्याएं। प्राकृतिक संख्याएं। हिंदी वाले अपना हिंदी वर्ड देखें, इंग्लिश वाले इंग्लिश देखें, ठीक है। ये जो आपकी जो काउंटिंग नंबर हैं, गिनती वाले नंबर होते हैं, एक, दो, तीन, चार, ये जो संख्याएं हैं ये क्या कहलाती है, Natural number कहलाती हैं। और इसको हम किस साइन से डिनोट करते हैं, एन से लिखते हैं, ठीक है। दूसरा होता है Whole number. Whole number को मैं शॉर्ट में एनओ लिख रहा हूं, spelling N U M B R होता है, जिसको कहते हैं पूर्ण संख्याएं। पूर्ण संख्याएं, पूर्ण संख्याओं को लिखते किससे हैं, डब्ल्यू से, ठीक है। पूर्ण संख्या में क्या होता है, Whole number में क्या होता है, यहां जीरो और बढ़ जाता है, जीरो से स्टार्ट होता है, जीरो वन टू थ्री, ये पूरी फोर फाइव सिक्स बहुत सारे नंबर्स होंगे, ये होल नंबर्स होते हैं, ठीक है। तीसरा होता है integer. Integer जिसको कि पूर्णांक कहते हैं, पूर्णांक। अब देखो पूर्णांक आपके धनात्मक भी हो सकते हैं, ऋणात्मक भी हो सकते हैं, ठीक है। इसको इंडिकेट करते हैं, अभी हम बता रहे हैं, इसमें जीरो, एक, दो, तीन, ये धनात्मक संख्याएं हो सकती है, पॉजिटिव नंबर्स हो सकते हैं, और ये माइनस एक, माइनस दो, ये माइनस भी हो सकती है। इसको इंडिकेट करते हैं जेड से और कहीं कहीं लिखते हैं आई से, ठीक है। जेड क्यों लिखते हैं, इसका रीजन है, एक जर्मन वर्ड है जहलन, स्पेलिंग है Z A H L E N, Z A H L E N, एक जर्मन वर्ड है, ये जर्मन वर्ड है, जर्मन का वर्ड है, जर्मन भाषा का वर्ड है। जहलन एक वर्ड है जिसका मतलब होता है गिनना, टू काउंट, टू काउंट गिनना होता है, गिनना, वहां से वर्ड लिया गया है, इसलिए इसको जेड से किया जाता है। और जहल, जेड ए एच एल, जहल को कहते हैं संख्या, तो यहां से आपको ये जेड जो डिनोशन है ये लिखा गया है। तो ये Integer हो गया। इसके बाद देखिए integer 0 1 2 3 4, ये पूर्ण संख्याएं होती हैं, पूर्णांक होते हैं। इनकी हिंदी वर्ड वाले, हिंदी मीडियम वाले बच्चे हिंदी वर्ड देखें और इंग्लिश मीडियम वाले इंग्लिश वर्ड देखें। अगला है आपका रेशनल नंबर, चौथा है आपका रेशनल नंबर। एक मिनट, एक सेकेंड, not minute. Rational number को कहते हैं परिमेय संख्याएं, परिमेय संख्याएं। देखो परिमेय संख्याएं वे होती हैं जिनको P अपान Q के फॉर्म में लिखा जा सकता है, P अपान Q के फॉर्म में लिखा जा सकता है, जहां P और Q वो क्या है, वो इंटीजर्स हैं। क्या है? इंटीजर्स हैं, यानी पूर्णांक हैं, लेकिन Q जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है, यानी ये, ये जीरो नहीं हो, और कोई भी नंबर हो सकता है। जैसे मैं एग्जाम्पल लेता हूं, टू है क्योंकि टू को टू अपान वन लिख सकते हैं, थ्री है, फोर बाई फाइव है, सेवन बाई फाइव है, जीरो बाई वन है, ये सब नंबर इंटीज रेशनल नंबर्स हैं, परिमेय संख्याएं हैं, जिसमें जिसको कि अपान में लिख सकते हैं। अब आप कहेंगे साहब फाइव को अपान में तो लिख नहीं रहे, तो फाइव बटे वन कर दो, ठीक है, क्योंकि बटे में वन अगर कोई नंबर नहीं है तो हो सकता है वन, हाँ जीरो नीचे नहीं होना चाहिए। तो ये रेशनल नंबर है। इसके बाद आता है Prime number. अगला है आपका Prime number. Prime number को कहते हैं हिंदी में अभाज्य संख्याएं, अभाज्य संख्याएं। देखो अभाज्य संख्याएं वो होती हैं Prime number जो अपने आप से कटें और वन से कटे, दो अलग-अलग नंबर से कटने चाहिए, एक अपने आप से एक वन से। वे संख्याएं जो दो अलग-अलग नंबर से कटें, एक अपने आप से एक वन से। जरा ध्यान से, दो अलग-अलग नंबर। अगर मैं कहूं वन प्राइम है तो आप कहेंगे भाई वो तो अपने आप से कटता है। हमने कहा था दो अलग-अलग नंबर, एक अपने आप एक वन, वन दो नंबर से नहीं कटता है, अपने आप से केवल कटता है ना, तो वो प्राइम नहीं है। Prime number क्या होगा? ये दो है, तीन है, चार है, चार नहीं है, क्योंकि चार दो से भी करता है, चार चार से भी करता है, चार वन से भी करता है। पाँच है, छह है, नहीं है, सात है, आठ नहीं है, नौ नहीं है, तीन से करता है, दस नहीं है, ग्यारह है, इस प्रकार से बहुत सारे नंबर होंगे, उनको कहते हैं Prime number. एक बड़ा टेक्निकल वर्ड है, इसमें दिया है इसलिए हम आपको बता रहे हैं, आपके से मतलब फिलहाल नहीं है। उसमें लिखा सह अभाज्य संख्याएं, co prime number, co prime number, सह अभाज्य संख्याएं, सह अभाज्य संख्याएं। आपने एचसीएफ पढ़ा होगा, धन, महत्तम समापवर्तक, दो ऐसी संख्याएं जिनका एचसीएफ वन हो, यानी कि two numbers, two numbers are said to be, said to be co prime, co prime if their HCF is one. ये ध्यान रखिएगा, को प्राइम का मतलब ये नहीं है कि दो अलग अलग Prime number हो, यानी कि दो संख्याएं, हिंदी में लिखेंगे दो संख्याएं सह अभाज्य होंगी अगर उसका ये होता है महत्तम समापवर्तक मासा वो वन हो। जैसे मैं एग्जाम्पल लेता हूं, मैं एक नंबर सिक्स देता हूं, सिक्स के फैक्टर क्या होंगे, एक वन होगा, एक टू होगा, एक, एक थ्री होगा, एक खुद सिक्स होगा। और मैं सेवन देता हूं, सेवन का वन होगा और सेवन होगा। अगर दोनों का एचसीएफ निकालें, महत्तम समापवर्तक निकालें तो क्या आएगा, वन आएगा। तो ये दोनों कैसे संख्या हैं, ये को Prime number है। तो ये तो को Prime number हो गया। अब हम बात आपकी एक्सरसाइज लेके चल रहे हैं, देखिए ध्यान से, इसको ध्यान से पढ़ लीजिएगा, कॉपी में नोट कर लीजिएगा क्या पढ़ाया गया, किताब सामने रख लीजिएगा, तभी मैथमेटिक्स समझ में आएगी। ये नाइन्थ क्लास की मैथ्स है, बिल्कुल बेसिक यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, इसलिए ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। बहुत कम क्वेश्चन है NCERT में, तो कोई चिंता की जरूरत नहीं है। एक्सरसाइज 1.1, हिंदी मीडियम वाले हिंदी वाली किताब खोल लें, का पहला क्वेश्चन देखिए। पहला क्वेश्चन मैं पहले इंग्लिश में पढ़ता हूं। इसमें कहा is zero is a zero, क्या जीरो एक संख्या है, क्या इसे आप पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं, और पी और क्यू पूर्णांक है और क्यू जीरो नहीं है। जीरो रेशनल नंबर है, जी हाँ जीरो एक रेशनल नंबर है, क्योंकि जीरो को जीरो अपान वन के रूप में लिखा जा सकता है। जीरो एक संख्या है, Whole number है, आप जानते हैं। तो इसका आंसर क्या हो गया, yes it is a whole number, एक Whole number है। ये रेशनल नंबर भी है, क्योंकि रेशनल नंबर क्या बताया हमने, परिमेय संख्या है। कैसे, क्योंकि जीरो अपान वन के रूप में ले सकते हैं। अगर मैं कहूं पी अपान क्यू, तो पी यहां पर क्या है, जीरो है, क्यू यहां पर क्या है, वन है। ये भी पूर्णांक है, Integer है, ये भी Integer है, और ये जीरो नहीं है, क्योंकि कहा जाता है नीचे जीरो नहीं होना चाहिए। तो ये हो गया। सेकंड क्वेश्चन देखिएगा, कहते हैं दो और ती, चार, तीन और चार के बीच छह परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। Find six rational number between three and four. एक बढ़िया सा सिंपल सा तरीका मैं आपको बता देता हूं। देखो थ्री और फोर के बीच में छह नंबर निकालने हैं, तो नियम तो ये होता है इन दोनों को जोड़ के आधा कर दीजिए, ठीक है। एक दूसरा तरीका है, देखो थ्री अपान थ्री और वन है, थ्री और फोर है, हम इसको चाहें तो थ्री अपान वन कर सकते हैं और फोर अपान वन कर सकते हैं, नहीं कर सकते, कर सकते हैं। आप ऊपर नीचे टेन से मल्टीप्लाई कर दो तो थर्टी अपान टेन और ये फोर्टी अपान टेन। अब देखो थर्टी अपान टेन के आगे thirty one upon ten, thirty two upon ten, thirty three upon ten, बहुत सारे नंबर्स आएंगे, ठीक है। तो <coughs> आपको लिख-, लिखना है six rational numbers, rational numbers को शॉर्ट में एनओ लिख दिया, छह परिमेय संख्या। ये मैं आंसर ये नहीं मिलेगा किताब में, ध्यान रखिएगा। तो तरीका हम दूसरा बता रहे हैं। तो क्या करेंगे आप, तीस, भाई नीचे तो दस ही रहेगा, तीस और चालीस के बीच में कोई छह संख्या उठा लीजिए आप। तीस और चालीस के बीच में एक-, इकतीस उठा लो, बत्तीस उठा लो, तैंतीस उठा लो, चौंतीस उठा लो और पैंतीस उठा लो, और बटे में दस लिखा रहने दो, दस दस दस, हो गई छह संख्या, कोई दिक्कत नहीं। समझ में आई बात नहीं आई? तो ऐसा नहीं कि बुक से आंसर टैली करेगा, ये शॉर्ट तरीका होता है और ये तरीका होता है, कोई दिक्कत नहीं, आप कर सकते हैं। ये सेकंड क्वेश्चन हो गया। इसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है, देखिए थ्री कह रहा है कि तीन, three upon five and four upon five, three upon five और फोर अपान फाइव है, और इसके बीच में पांच रेशनल नंबर बताइए, पांच परिमेय संख्याएं। देखिए दो चीजें यहां पर हैं, हम इन दोनों को जोड़ें, उसका आधा करें, बिल्कुल बीच में एक नंबर मिल जाएगा, फिर उनके उनका उनका आधा करते जाएं, इस प्रकार से आधा आधा कर करके सभी नंबर के बीच के नंबर कर दें। या हमने अभी तरीका बताया, देखो नीचे दोनों के फाइव है, ये तरीका तभी आप लगा सकते हैं जब इसका हर जो डिनोमिनेटर वो इक्वल हो। ये दोनों में फाइव है, थ्री अपान फाइव है, फोर अपान फाइव है, हम ऊपर नीचे टेन से कर सकते हैं मल्टीप्लाई। अब ये थर्टी अपान फिफ्टी है, फोर्टी अपान फिफ्टी, थर्टी और फोर्टी के बीच में कोई भी पांच नंबर अपने हिसाब से कर लो, फाइव रेशनल नंबर्स निकालने हैं आपको, पांच परिमेय संख्याएं। आंसर नहीं मिलेंगे, ध्यान रखिएगा इसकी, क्योंकि आंसर में उन्होंने दोनों को जोड़ के आधा किया होगा, ये भी हो सकता है। हमने ये चार नंबर पांच नंबर लिखे, एक दो तीन चार पांच, एक और ले लो छत्तीस भी लिख दो, छत्तीस बटे दस। हमने ये लिखे, किसी ने बत्तीस ले लिया, पैंतीस ले लिया, अड़तीस ले लिया, उसका आंसर कुछ और होगा। हमने दस से मल्टीप्लाई किया है, आपको बहुत सारे नंबर चाहिए तो सौ से मल्टीप्लाई कर दो, ये आपकी मर्जी, लेकिन नीचे सेम होना चाहिए। तो कोई पांच नंबर ले लो, क्या होगा, thirty two, thirty four, thirty six, thirty seven, thirty nine, कोई भी ले लो पांच। अपान में क्या रहेगा? Fifty, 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 fifty and fifty. ये पांच नंबर हो गए, ठीक है। ये थर्ड क्वेश्चन है। फोर्थ देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। इंग्लिश वाले इंग्लिश वर्ड लिखेंगे, हिंदी वाले हिंदी होंगे, क्योंकि दोनों मीडियम के लिए हम इसको एक साथ समझा रहे हैं, क्योंकि मैथमेटिक्स की जो टर्मिनोलॉजी होती है उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखिए क्या कह रहा है। फोर्थ कह रहा है कि नीचे दिए गए कुछ सेंटेंसेस हैं, ये सत्य या असत्य है, ये बताना है आपको। प्रत्येक प्रा-, प्राकृतिक संख्या एक पूर्ण संख्या है। Every natural number is a whole number. देखिए जो Natural number होता है वो क्या होता है? Natural number यानी प्राकृतिक संख्याएं कौन सी होती हैं? प्राकृतिक संख्याएं हमने बताया है कि वन टू थ्री फोर होती हैं। और Whole number क्या होता है? Whole number यानी कि पूर्ण संख्याएं, ये कौन सी होती हैं? Zero one two three four. देखिए वन Natural number है, प्राकृतिक है ना, होल भी तो है। दो नेचुरल है, होल भी है, तीन नेचुरल है, होल भी है। तो ये प्रत्येक Natural number whole number होगा, नहीं होगा। हाँ, प्रत्येक Whole number नेचुरल नहीं होगा, क्योंकि जीरो पूर्ण संख्या है, Whole number है, लेकिन Natural number नहीं है। तो क्या उन्होंने कहा कि प्रत्येक पूर्ण संख-, प्राकृतिक संख्या, प्रत्येक Natural number whole number है, यस है। फिर कहा गया और कहा कारण के साथ उत्तर दीजिए, तो आप लिखेंगे one two three four five ये आपके Natural number है और one two three four five whole number भी है। तो प्रत्येक Natural number whole number है। सेकंड कह रहा है प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या है। प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या है। क्या मतलब? पूर्ण संख्या मतलब ये क्वेश्चन सेकंड कह रहा है कि every integer, every integer is whole number. प्रत्येक पूर्णांक, जरा देखिएगा Integer क्या होते हैं? Zero one two three and so on, minus one minus two negative भी होते हैं। अब देखिए Integer माइनस वन भी हो सकता है, लेकिन माइनस वन Whole number नहीं है। तो आप लिखेंगे minus one is not whole number, is not whole number but it is integer. क्या आपने देखा कि माइनस वन जो है वो पूर्ण संख्या नहीं है, जबकि ये पूर्णांक है, जिसका मतलब ये चीज जो लिखी है वो गलत है। फिर यूं कहा कि प्रत्येक परिमेय संख्या पूर्ण संख्या है, एवरी रेशनल नंबर जो Whole number. देखो क्या कह रहा है, Every rational number is a whole number. Book आपके सामने होगी, क्वेश्चन आपके सामने है। देखिए एक रेशनल नंबर उठाओ, फाइव बाई एट मान लिया, five by eight is a rational number है, समझ में आ रहा होगा, रेशनल नंबर यानी फाइव बाई एट कैसी संख्या है, फाइव बाई एट परिमेय संख्या है, है आप कहेंगे है, क्या ये पूर्ण संख्या है, Whole number है? नहीं है, but it is not, it is not whole number, यानी ये पूर्ण संख्या नहीं है। तो इस प्रकार से ये पहली एक्सरसाइज है, बहुत कम कम क्वेश्चन NCERT में है, ये भी गलत है, सो कर लीजिएगा इस एक्सरसाइज को, कॉपी पे लगा लीजिएगा और नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज हम बताएंगे। Okay, thank you.